हाय गाइस तो मैं हूँ आशीष और मैं सीरीज़ डालना हूँ, डाल रहा हूँ how to solve three by three Rubik's cube उसमें मैंने फ़र्स्ट पार्ट डाल दिया है क्रॉस वाला। तो उसमें हम अगर आपने अब तक वो नहीं देखा है तो आप प्लीज़ उसे देख लीजिए। तो ये मेरा यहाँ पे क्रॉस बन चुका है। अब हम आगे के पार्ट के बारे में जाएँगे, वो है हमारा कॉर्नर्स तो इसके कॉर्नर्स बेसिकली बहुत आसान होते हैं। इसलिए मैं और ये शॉर्ट पार्ट में कंप्लीट हो जाएँगे तो मैं इस कॉर्नर के बाद सेकेंड लेयर की तरफ़ मूव करूँगा, ठीक है? तो let's start with corners now how to solve corners तो हमें क्या करना है? सबसे पहले ढूंढना है। देखो अब मुझे यहाँ पे एक वाइट ग्रीन और red white green red white green red ये इस यहाँ पे बैठने फिट होने वाला कॉर्नर चाहिए। तो मैं उसे ढूंढ रहा हूँ। तो ये देखो आप यहाँ पे ये है मेरा white green red white green red ये अगर ये मेरा तो नीचे है, पर अगर ये यहाँ पे समझो तो यहाँ पे हमें क्या करना है, इस लाइन में लाना है। ये मैंने डाउन डाउन को मूव किया तो ये ये यहाँ से यहाँ पहुँच गया, ठीक है। तो मैं, मुझे पहले उसको लाइन में लाना है और फिर उसके बाद हमें एक एल्गोरिथम यूज़ करनी है। तो आपको स्क्रीन पे फ्लैश हो गई, हो रही होगी। R inverted D inverted R D ये तो मेरा फ़र्स्ट टाइम में हो गया। पर अगर अगर आपका फ़र्स्ट टाइम में नहीं हो रहा है यानी कि अब हम नेक्स्ट के बारे में मूव करते हैं तो देखो अब white orange green white orange green तो ढूंढो ढूंढो, मिल गया। वाइट ऑरेंज ग्रीन तो उसको उसके नीचे लाओ, जहाँ बिठाना है उसके नीचे। अब हमने उसको जहाँ बिठाना है उसके नीचे ला दिया है। अब हमें फिर से वही एल्गोरिथम करनी है। R inverted D inverted R D R inverted D inverted R D हमें तब तक करते, करने रहनी है जब तक ये सॉल्व नहीं हो जाता। आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा हो हो ही जाएगा। यस तो डन। अब हमने इस तरह ये दो पार्ट्स को कंप्लीट कर लिया है। हमें बस फ़र्स्ट लेयर में और कुछ नहीं है, बस हमें क्रॉस बनाना है जो कि मैंने लास्ट वीडियो में कवर कर लिया है। और इस वीडियो में मैं यही इतना ही बताना चाहता हूँ कि जो भी हमें या जो भी हमें कॉर्नर चाहिए उसको पहले उसके नीचे लाओ और फिर एल्गोरिदम और रिपीट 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 उस एल्गोरिदम को आप यूज़ करना तो हो जाएगा। तो इस तरह हमारी फ़र्स्ट लेयर हो जाएगी। तो आप इसी तरह बाकी पार्ट्स को भी कंप्लीट कर लेना।
तो देख सकते हैं मैंने उसी उसी मेथड से पूरा फ़र्स्ट लेयर हमने सॉल्व कर दी है। तो moving to the next part which is second layer तो सेकेंड लेयर एक्चुअली क्या है? हमने ये वाला तो इससे मैच कर दिया है सेकेंड लेयर में सिर्फ़ थ्री पार्ट है। इसमें एक तो हमने फर्स्टली क्रॉस बनाते वक्त ही मैच कर लिया है। तो सिर्फ़ ये दो पार्ट्स इन दो पार्ट्स को फिक्स करना, इसका मतलब ही सेकेंड लेयर है। तो सेकेंड लेयर में हमें क्या करना है? जस्ट अब देखो कि आ, मुझे यहाँ पे क्या चाहिए? ग्रीन और रेड कौन सा चाहिए? ग्रीन और रेड तो हमें टॉप लेयर में तो कहाँ पे ढूंढना है? देखो मुझे यहाँ पे मिल गया है ग्रीन और रेड ग्रीन और रेड तो मैंने उसको क्या करूँगा कि ग्रीन से ग्रीन मैच करूँगा। अगर ये रेड खाली नीचे होता और ग्रीन ऊपर होता तो मैं रेड को मैच करता, पर ग्रीन नीचे है इसलिए मैंने ग्रीन को ग्रीन यहाँ पे मैच कर दिया है। और हमें ये रेड पार्ट कहाँ लाना है? हमारी left साइड में, हमारी left साइड में। तो left साइड के लिए एक एल्गोरिथम है, right साइड के लिए अलग एल्गोरिथम है, वो आपको बाद में बताऊँगा। तो left साइड की एल्गोरिथम है वो आपको स्क्रीन पे फ्लैश हो रही होगी। तो आप देख सकते हैं। तो इस इस एल्गोरिथम को यूज़ करने के बाद यहाँ पे आ, मेरा एज जुड़ चुका है। तो हमें ऐसे ही अदर्स एज को जोड़ लेना है। अब हम हमें एक सेकेंड सिचुएशन आ सकती है जिस, जिसमें हमें इस पार्ट को यहाँ पे लाना होगा। तो मैं उसको क्रिएट करके दिखाता हूँ। तो आप देख सकते हैं मैंने वो उसको उस सिचुएशन को क्रिएट किया है। तो यहाँ पे है ब्लू और रेड तो ये मैंने इसको मैच कर दिया है। तो हमें इसको यहाँ बिठाना है मतलब हमारे right साइड में। तो right साइड के लिए एल्गोरिदम ये है, वहाँ पे फ्लैश हो रही होगी स्क्रीन पे। तो अब उसको अप्लाई करने है, कर लेना है। देखो तो देख सकते हैं, ये भी हमारा पार्ट हो चुका है। अब इसमें और एक पैरिटी आते हैं, वो तो आपको मोस्टली नहीं आएगी, पर ये सिर्फ़ उसके बहुत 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 कम चांसेस है कि ये पैरिटी आपको आए। मैं उसको क्रिएट करके दिखाता हूँ। तो आप देख सकते हैं, मैंने इसको क्रिएट कर लिया है। तो इस सिचुएशन में क्या है कि जो हमारा पार्ट हमें यहाँ पे लगने वाला है जैसे कि ब्लू और ऑरेंज ये पार्ट ये उसी जगह पे है, पर ये फ्लिप्ड है। वो पार्ट तो उसी जगह पर है, पर लेकिन फ्लिप्ड है। तो हमें उस फ्लिप्ड को पहले निकाल लेना है। मतलब उसको नॉर्मल सिचुएशन में कन्वर्ट कर देना है। मतलब ये देखो, ये येलो का पीस है, इसका कुछ काम नहीं है सेकंड लेयर में। तो मैं पहले इसको यहाँ पे लाऊँगा। अगर आप right वाली या left वाली कौन सी भी एल्गोरिथम को यूज़ करके इसमें ये पार्ट इंसर्ट कर सकते हो।
तो आप देख सकते हैं, मैंने येलो वाला पार्ट यहाँ पे इंसर्ट कर लिया, यानी कि वो वाला पार्ट बाहर निकल गया है। तो हमें वैसे ही अब ये इसको यहाँ पे लाना तो आप जानते ही है राइट वाली एल्गोरिदम डन तो इस तरह हमारी सेकेंड लेयर कंप्लीट हो चुकी है। आप देख सकते हैं ये हमारी सेकेंड लेयर पूरी तरह से कंप्लीट हो चुकी है। अब नेक्स्ट वीडियो में मैं डालूँगा कि how to solve our मैंने बहुत सारे शॉर्ट डाले हैं, पर तभी भी मुझे कमेंट्स आ रहे थे कि कि आप लॉन्ग वीडियो डालो, ऐसा कुछ समझ नहीं, समझ में नहीं आ रहा है। मेरे कुछ दोस्त भी दोस्त भी बोल रहे थे तो मैंने शॉर्ट शॉर्ट वीडियो डालना अब तक के लिए तो बंद कर दिया है। अब मैं आगे थर्ड लेयर का फुल वीडियो डालूँगा। तो please comment for third layer. Thank you like share and subscribe to my channel Cubers Stop.